नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल IQ Cracker में। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Advanced Construction Techniques and Equipments यानी कि ACTE का लेक्चर नंबर सिक्स। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग Advanced Concreting Method में एक न्यू मेथड पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Underwater_Concreting। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं, कंक्रीटिंग करना और Underwater_Concreting करना दो अलग-अलग चीज़ें हैं। बाहर में कंक्रीटिंग करने का मेथड कुछ अलग होता है और पानी के अंदर कंक्रीटिंग करना यानी कि Underwater_Concreting करने का मेथड्स कुछ अलग-अलग होता है। Underwater_Concreting यानी कि हम लोग पानी के अंदर किस तरह से जो है कंक्रीटिंग कर सकते हैं, किस तरह से हम लोग सीमेंट वगैरह डाल सकते हैं, किस तरह से हम लोग पानी के नीचे जो है कंक्रीट का स्ट्रक्चर बना सकते हैं, ये हम लोग चलिए देख लेते हैं। अब जब यहाँ Underwater_Concreting की बात हो रही है तो ये तो साफ बात है कि हमें पानी के अंदर कंस्ट्रक्शन करना है और पानी के अंदर कंस्ट्रक्शन करना इतना आसान काम नहीं होता। इसमें जो है हमें कई सारे स्पेशल प्रिकॉशंस को जो है ध्यान में रखना पड़ता है, तभी हम लोग जो है Underwater_Concreting कर सकते हैं। और ये जो है काफ़ी महंगा भी हो जाता है हमारा, क्योंकि इसमें जो है हम लोग सभी फर्स्ट क्लास चीज़ों को यूज़ करते हैं, चाहे वो ब्रिक्स हो या फिर चाहे वो कंक्रीट हो, कुछ भी हम लोग जो Underwater construction में करते हैं उसको हम लोग सभी जो है फर्स्ट क्लास चीज़ें ही यूज़ करते हैं। यहाँ पर कोई डुप्लीकेसी का मामला नहीं चलता है। ओके, अब हमारा जो Underwater_Concreting है इसको करने के लिए हमारे पास कुछ अलग-अलग मेथड्स है जिसके थ्रू हम लोग Underwater_Concreting कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर बेसिकली चार तरह के मेथड्स हैं जिनके थ्रू हम लोग जो है Underwater_Concreting आज की डेट में करते हैं। तो जो हमारा सबसे पहला मेथड आता है वो है हमारा Tremie_Method, फिर आता है हमारा Bucket_Placing Method, उसके बाद आता है हमारा Prepacked_Concrete Method, फिर आता है हमारा Placing_in_Bags Method। तो इन चारों मेथड्स के थ्रू जो है हम लोग Underwater_Concreting करते हैं आज की डेट में। तो चलिए इन सभी मेथड्स को थोड़ा सा ब्रीफली जान लेते हैं। तो सबसे पहले आता है हमारा Tremie_Method। तो Tremie_Method क्या होता है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो Tremie_Method है इसमें ट्रेमी वर्ड का मतलब पहले आप लोग जान लीजिए क्या होता है। ट्रेमी वर्ड का मतलब होता है एक तरह का हुपर या फिर कह सकते हैं फनल शेप का एक स्ट्रक्चर होता है जो कि हमारा यूज़ किया जाता है Underwater_Concreting के लिए। उसमें हम लोग कंक्रीट प्लेस करते हैं और एक पाइप के थ्रू जो है हमारा कंक्रीट जो है पानी के अंदर जाता है और नीचे जा कर के वो कंक्रीट हम लोग सेट करते हैं। कैसे करते हैं चलिए देखते हैं। तो जो हमारा Tremie_Method होता है इसमें क्या होता है कि हमारा ऊपर में सबसे ऊपर में जो है एक ऊपर और एक फनल का जॉइंट स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग ट्रेमी बोलते हैं। और ये जो है ट्रेमी पाइप से जुड़ा हुआ होता है जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। और ये पाइप जो है पानी के नीचे तक जाता है, जहाँ पे हमारा कंस्ट्रक्शन करना है पानी के नीचे जो है ग्राउंड सरफेस तक जाता है। और वहाँ पर जाने के बाद जो है नीचे में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लॉस प्लग डाला हुआ रहता है। ये लॉस प्लग इसलिए डाला जाता है ताकि हम लोग पानी को जो है पाइप के अंदर जाने से अवॉइड कर सके, पानी को पाइप के अंदर जाने से रोक सकें।
तो इस तरह से हम लोग जो है इस स्ट्रक्चर को किसी भी पानी के सरफेस में जो है डालते हैं और वहाँ पर हम लोग कंक्रीटिंग करने के लिए इस तरह का स्ट्रक्चर पहले सेटअप करते हैं। फिर सबसे ऊपर में जो आपको हुपर दिख रहा है, जो हमारा ट्रेमी है, वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि कंक्रीट को मिक्स करके डालते हैं और उसके बाद जो हमारा कंक्रीट है वो ट्रेमी पाइप के थ्रू नीचे जाता है और वाटर लेवल के नीचे जाकर हमारा जो ग्राउंड सरफेस होता है वहाँ पर सीमेंट को प्लेस करने में हेल्प करता है। तो क्योंकि हम लोग यहाँ पर ट्रेमी पाइप के नीचे वाले पोर्शन में लॉस प्लग लगाए हुए होते हैं तो यहाँ पर जो है पानी के घुसने का कोई चांसेस नहीं होता है, कहीं से भी हमारा लीकेज नहीं होता है। तो इसलिए जो है हमारा पानी यहाँ पर कोई इफेक्ट नहीं डाल पाता है कंक्रीट पे और हम लोग जो है कंक्रीटिंग आराम से कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए हम लोग जो है नीचे में सरफेस में जो है पानी के नीचे में हम लोग एक तरह का फॉर्म वर्क बनाते हैं, एक तरह का हम लोग कह सकते हैं टिकाऊ या फिर काम चलाऊ फॉर्म वर्क बना देते हैं और उसी के अंदर जो है हम लोग कंक्रीट को प्लेस कर देते हैं। फिर हमारा जो वाटर का प्रेशर होता है उसकी वजह से जो है हमारा कंक्रीट अपने आप कॉम्पैक्ट होते रहता है और एक टाइम आता है जब हमारा फॉर्म वर्क जो है वो ख़त्म हो जाता है और हमारा कंक्रीट पूरी तरह से कॉम्पैक्ट होके जो है अपना स्ट्रेंथ गेन कर लेता है। अब यहाँ पर हमारी एक बात ध्यान रखने वाली होती है कि जो हम लोग कंक्रीट इसमें डालते हैं वो कंक्रीट को भी जो है पूरी अच्छी तरह से केयर करके डाला जाता है। इसमें जो है कोई भी एयर हमारा प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। जो कंक्रीट हम लोग डाल रहे हैं उसको पूरी तरह से हम लोग वैक्यूम करके डालते हैं ताकि हमारा कोई भी पोर्स ना बच जाए और हमारा स्ट्रक्चर जो है वो ख़राब ना हो जाए। तो इसलिए जो है हम लोग कंक्रीट को पूरी तरह से वैक्यूम प्रोसेस से गुजार कर ही डालते हैं। तो दोस्तों यही था हमारा Tremie_Method जो आज की डेट में सबसे एडवांस मेथड है Underwater_Concreting के लिए। और ये मेथड जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए क्योंकि ये एग्जाम्स में कई बार पूछे जा चुके हैं। तो ये Tremie_Method को आप अच्छे से कर लीजिएगा। अब हम लोग चलिए कुछ अलग-अलग और मेथड्स को देखते हैं जो हमारे तीन बचे हुए हैं Underwater_Concreting के लिए। तो हमारा जो नेक्स्ट मेथड आता है वो है हमारा Bucket_Placing Method। तो Bucket_Placing Method क्या होता है चलिए देखते हैं। तो जैसा कि हमारे इस मेथड का नाम है Bucket_Placing Method, इसमें हम लोग जो है एक तरह का बकेट यूज़ करते हैं जिसमें हम लोग कंक्रीट को डालते हैं और उस बकेट को जो है पानी के नीचे डुबाते हैं, पोर कर देते हैं और नीचे सरफेस तक ले जाते हैं। फिर जो है नीचे से हम लोग बकेट का दरवाज़ा खोल देते हैं, फिर हमारा कंक्रीट जो है उस दरवाजे से नीचे गिर जाता है और सरफेस में जा कर के हमारा कंक्रीट बैठ जाता है। इससे हमें एक चीज़ का फ़ायदा होता है कि हम लोग जो है कंक्रीट अगर डायरेक्टली पानी में छोड़ते हैं, ऐसे ही डायरेक्टली ऊपर से अगर फेंक देते हैं तो हमारा जो है कंक्रीट पानी में घुल जाता है, घुलने के चांसेस उसके ज़्यादा होते हैं। लेकिन अगर Bucket_Placing Method से हम लोग करते हैं तो हमारा जो कंक्रीट है वो नीचे जा कर के सिर्फ उसका ऊपरी सतह घुलता है और अंदर में जो बीच का कोर होता है कंक्रीट का वो अच्छी तरह से वहाँ पर जैम ले लेता है, अच्छी तरह से वहाँ पर कंप्रेस हो जाता है। तो ये एक तरह से हमारा एक अच्छा मेथड है, लेकिन ये जो है Tremie_Method से थोड़ा सा कमज़ोर होता है, क्योंकि इसमें कुछ हमारा लॉस ऑफ स्ट्रेंथ भी हो जाता है कंक्रीट में। क्योंकि जब हम लोग कंक्रीट प्लेस करते हैं तो कंक्रीट का जो ऊपरी सतह होता है वहाँ से जो है कंक्रीट सीमेंट वगैरह जो होता है वो घुल जाता है पानी में, जिसकी वजह से इसमें थोड़ा सा स्ट्रेंथ हमें कम देखने को मिलता है Tremie_Method के मुकाबले। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट मेथड क्या आता है। तो हमारा नेक्स्ट मेथड है Prepacked_Concrete Method। अब जो हमारा Prepacked_Concrete Method होता है, इसमें हम लोग क्या करते हैं कि वेल ग्रेडेड एग्रीगेट्स को यूज़ करके हम लोग जो है हम लोग एक कंक्रीट बनाते हैं और उसको जो है प्री पैक करके कोई भी हमारा बड़ा बड़ा स्ट्रक्चर जो होता है उसके रिपेयरिंग और कंस्ट्रक्शन वर्क में हम लोग यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल डैम्स वगैरह हो गया, स्पिलवेज हो गया, इन सब में जो है हम लोग Prepacked_Concreting Method को यूज़ करके रिपेयरिंग या फिर कंस्ट्रक्शन वर्क करते हैं। इसमें क्या होता है, हम लोग जो है कंक्रीट को डैम्स या फिर स्पिलवेज जैसे बड़े बड़े स्ट्रक्चर में कोई भी वॉइड्स जो आ जाते हैं या फिर कुछ डैमेजेस वगैरह आ जाते हैं तो वहाँ पर हम लोग कंक्रीट को एज अ पैकेजिंग एजेंट की तरह यूज़ करते हैं। यानी हम लोग कंक्रीट को एज अ यूज़ करते हैं पैक करने के लिए उस सील को, या फिर कह सकते हैं उस वॉइड्स वगैरह को पैक करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। तो यही होता है हमारा Prepacked_Concreting Method। अब चलिए हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट मेथड। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट मेथड आता है Placing_in_Bags मेथड। तो जैसा कि इस मेथड का नाम है वैसा ही इस मेथड का काम भी है। इसमें हम लोग जो है एक तरह के बैग्स को यूज़ करते हैं कंक्रीट को प्लेस करने के लिए। तो इसमें हमारा जो है मिक्स किया हुआ कंक्रीट नहीं होता, हम लोग इसमें जो है, अ, सूखा कंक्रीट ही यूज़ करते हैं, लीन कंक्रीट यूज़ करते हैं और उनको जो है एक तरह के बैग्स में डालते हैं जिसका नाम है गनी बैग्स। तो गनी बैग्स नाम याद रखिएगा, ये एक तरह के बैग होते हैं जो कि क्लोथ्स वगैरह के भी बने हुए होते हैं। तो जो हमारे गनी बैग्स होते हैं ये आसानी से पानी में डिकम्पोज भी हो जाते हैं और इसमें जो है हम लोग लीन कंक्रीट को मिक्स करके डालते हैं और उसके बाद जो है इससे हम लोग Underwater_Concreting करते हैं। तो जैसे ही हम लोग इसको पानी के नीचे डालते हैं तो ये पानी के नीचे जाते ही खुद ब खुद इसमें जो है पानी मिक्स होने लगता है और हमारा कंक्रीट जो है वो, अ, सफिशेंटली अपना जो है, अ, स्ट्रेंथ को गेन करने लगता है। लेकिन इसमें हमारा एक प्रॉब्लम हो जाता है कि हमारा जो कंक्रीट होता है उसमें वॉइड्स बनने लगते हैं, तो ये एक तरह से इसका जो है डिमेरिट्स है। तो यही होता है हमारा Placing_in_Bags Underwater_Concreting Method, जिसमें हम लोग गनी बैग्स को यूज़ करते हैं। गनी भाई नाम तो सुना होगा, उसी तरह से आप इसे याद रख सकते हैं, गनी बैग्स। ओके, तो यहीं पर हमारा आज का लेक्चर खत्म होता है। आगे आने वाले वीडियोस में हम लोग रेडी मिक्स कंक्रीट के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपनी तरफ से एक लाइक करें, शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि आगे आने वाली वीडियोस आप मिस ना कर सकें। धन्यवाद दोस्तों हमारा ये वीडियो।